ऑलराइट गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो फाइनली यहाँ पे Wind Breaker का फिफ्थ एपिसोड आ चुका है और एपिसोड की शुरुआत में यहाँ पे हमें छोटा सा रिकैप दिखाया जाता है कि अभी तक क्या हुआ है। हमें उस साइन बोर्ड के बारे में बताया जाता है जो कि नेबरहुड के बाहर लगा हुआ था, जिसमें लिखा हुआ था कि बोफिरिन उन सभी लोगों को सजा देगी जो कि गलत काम करते हैं। और बोफिरिन में वो स्टूडेंट्स है जो कि फ्योरिन हाई स्कूल में पढ़ते हैं और इस शहर की रखवाली करते हैं। जिसके बाद बाहर के शहर से साकुरा इस स्कूल के अंदर आया और अपने पहले ही पेट्रोल पे उसने इस टाउन के एक लड़के की जान बचाई, जिसके पीछे शिस्टोरिन के लोग पड़े हुए थे जो कि खुद को डिवोटीज ऑफ पावर कहते हैं। ओके, साकुरा की हरकतों की वजह से काफी सारे नए इवेंट शुरू हुए, जिस वजह से फ्योरिन हाई स्कूल और शिस्टोरिन के बीच में एक वॉर का डिक्लेरेशन हुआ। शिस्टोरिन का लीडर जिसका नाम था चोजी टोमियामा, उसने five on five team match का सजेशन दिया, जिसके बाद पांच पांच लोगों के बीच में एक लड़ाई डिसाइड की इन लोगों ने, ठीक है ना। अगर इस लड़ाई में टोमियामा जीत जाता है और वो हाजिमे उमेमिया को हरा देता है तो फ्योरिन हाई स्कूल शिस्टोरिन के अंदर आ जाएगा। जिसके बाद साकुरा और पूरी गैंग शिस्टोरिन के इलाके में पहुंचते हैं लड़ाई करने के लिए, और ये एक ऐसी लड़ाई है जिसको वो हार नहीं सकते। जिसके बाद टोमियामा इन लोगों को अपने साथ लेके जाता है, बोलता है कि चलो हमारे साथ चलो पीछे पीछे, तो ये लोग इस इलाके के और अंदर लेके जाते हैं इन लोगों को, ठीक है ना। चोजी यहाँ पे बच्चों की तरह काफी ज्यादा एक्साइटेड होता है और साकुरा इधर नोटिस करता है कि इस पूरे इलाके में सिर्फ बार्स और पब्स ही है। नीरे बताता है कि हाँ ये जगह इसी वजह से जानी जाती है, अभी तो काफी सुनसान लग रही है लेकिन रात में काफी चमकीली हो जाती है ये जगह, लेकिन उसी के साथ साथ खतरनाक भी। साकुरा पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम लड़ने थोड़ी ना वाले हो। तो नेरे बताता है कि यार देखो, मैं उस सीन में इन्वॉल्व था जब ये सब कुछ हुआ था, मैं उधर शामिल था और वैसे भी मैं बोफरिन का मेंबर हूँ, तो मैं ऐसे पीछे नहीं हट सकता। भले मैं तुम लोगों जैसे ताकतवर नहीं हूँ, लेकिन मेरे को खुद को बचाना तो आना ही चाहिए, तो मैं तुम्हें देख के सीखूंगा कि तुम लड़ते कैसे हो, ठीक है। जिसके बाद साकुरा यहाँ पे शर्माने लग जाता है और सुओ कहता है यार वैसे देखा जाए तो तुम काफी जल्दी शर्मा जाते हो। तो साकुरा को गुस्सा आता है और वो कहता है चुप हो जाओ तुम। आगे से हिरागे बोलता है अरे तुम चुप हो जाओ, थोड़ा तो सीरियस हो जाओ इस इवेंट को लेके, तुम हद हो गई तुम्हारी। उमेमिया यहाँ पे जब साकुरा को देखता है तो वो हिरागे को यही बताता है कि वैसे देखा जाए तो हम साकुरा के ऊपर निर्भर कर सकते हैं, ठीक है। आगे चल के एक गली के अंदर मुड़ के ये एक थिएटर जैसी जगह के पास आते हैं जिसका नाम होता है ओरायन, जो कि शिस्टोरिन का हेड बेस होता है, ठीक है। ये एक पुराना थिएटर होता है जिसको इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया होता है और ओरी का मतलब होता है एक पिंजरा, जिस वजह से इन्होंने इस जगह का नाम ओरी रख दिया होता है, ठीक है। ये सारी बातें नीरे बता रहा होता है क्योंकि नीरे को काफी ज्यादा नॉलेज है। इस थिएटर के अंदर काफी सारे शिस्टोरिन के बंदे होते हैं और भाई वो बिल्कुल ऐसे बैठे होते हैं जैसे यहाँ पे काफी कमाल की मूवी चलने वाली है और ऑब्वियसली वो यहाँ पे मजे करने के लिए बैठे होते हैं, लड़ाई देखने के लिए, ठीक है। उमेमिया कहता है कि देखो गाइस, तुम्हें ज्यादा सीरियस होने की जरूरत नहीं है, याद रखना ये कॉम्पिटिशन मेरे और टोमियामा के बीच में है, तो अगर हम दोनों में से कोई हारेगा तभी मेन डिसीजन होगा, तुम्हारे हारने ना हारने से कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, तो जस्ट चिलैक्स, ज्यादा टेंशन मत लेना, ठीक है ना। तो साकुरा कहता है अरे भाड़ में जाओ, फिर चाहे इससे कोई फर्क पड़े या ना पड़े, लेकिन हारने तो बिल्कुल नहीं वाला मैं। <laughs> तो यार ये चीज सुन के उमेमिया काफी खुश होता है, ठीक है। और हिरागी कहता है तुमने सुन ही लिया कि हम क्या चाहते हैं। उमेमिया कहता है कि वैसे देखा जाए तो सच में इसके ऊपर निर्भर किया जा सकता है। इधर चोजी स्टेज पे आ जाता है और वो कहता है हे उमे चैन आओ आओ जल्दी आओ, लड़ाई करते हैं। तो जो टोगो में कहता है कि यार ये क्या कर रहे हो तुम, आते साथ लीडर्स की थोड़ी लड़ाई कराएंगे, थोड़ा तो पेस अप करो चीजों को। तो यहाँ पे साइड में एक बंदा खड़ा होता है, यार ये वही बंदा है, इसका नाम होता है शायद आरिमा, और वो यही कहता है कि ये जो लंबे बालों वाला बंदा है मैं इससे लड़ना चाहता हूँ सबसे पहले, अगर आपकी इजाजत हो लीडर तो, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पे बाजी यानी कि सुगिशिता जाता है आगे लड़ने के लिए, और जाने से पहले साकुरा उसे यही कहता है कि देखो हमारा जो बीच में हिसाब किताब था वो अभी तक बराबर नहीं हुआ है, और मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि मैं लूजर्स के साथ नहीं लड़ता, तो अगर तुम हार गए तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने नहीं वाला, ठीक है ना। तो यहाँ पे बाजी थोड़ा कंफ्यूज होता है, तो साकुरा कहता है अरे यार हद हो गई, मैं ये कह रहा हूँ तुम हार के मत आना, ठीक है ना। जिसके बाद ये दोनों के दोनों स्टेज पे आ जाते हैं। नीरे के पास पूरी नोटबुक होती है सब प्लेयर्स को लेके, ठीक है। तो वो बताता है कि ये जो आरिमा नाम का बंदा है ये एक तरीके का पावर हाउस है और काफी खतरनाक बंदा है, ठीक है ना। इसने तो एक बार एक ही मुक्के में कई पसलियां भी तोड़ दी थी एक बंदे की, ठीक है। तो सुओ कहता है अरे चिंता मत करो, सुगिशिता भी कम नहीं है, ठीक है ना। तो सुगिशिता यहाँ पे भाई बहुत गुस्से में खड़ा होता है। आरिमा इधर एक ट्रिक प्ले करता है और वो कहता है अरे उमेमिया तुम्हें क्या हुआ, जिसके बाद सुगिशिता का ध्यान बढ़ जाता है और आरिमा भाग के आता है इधर और काफी तगड़ा पंच देता है सुगिशिता के चेहरे पे, ठीक है। और वो कहता है कि लड़ाई के दौरान अपना ध्यान लड़ाई से मत हटाया करो, समझे। तो इसके बाद तो भाई सुगिशिता उसका हाथ पकड़ता है और उसका मुंह पकड़ के उसको भाई जमीन में गाड़ देता है। भाई साहब यहाँ पे एक ही पंच के अंदर इस बंदे का खेल खत्म हो चुका होता है और सुगिशिता कहता है कि मास्टर उमेमिया बोलो, समझे, कमीने कहीं के। और भाई ये सच में काफी कमाल का सीन है, मजा आ रहा है इसको देख के तो सबके सब शौक ही हो जाते हैं। और जो ये आरिमा का पार्टनर होता है ना, जो हमेशा उसके साथ रहता है, भाई उसकी तो फट जाती है सच में। वो कहता है भाई चल क्या रहा है ये, किस टाइप का जानवर है ये, हो क्या रहा है, सबके सब लोग शौक हो जाते हैं काफी ज्यादा। <laughs> साकुरा कहता है कि भाई वो बंदा ही कमजोर था। इसको देख के चोजी ताली बजाता है, लेकिन जो टोगा में काफी ज्यादा सीरियस हो चुका होता है। चोजी कहता है कि यार अपना नाम तो बताओ यार, मुझसे लड़ो मुझसे लड़ो, लेकिन टोगा में उसको रोक लेता है और अपने साथ बिठा लेता है और कहता है अभी तुम्हारी बारी नहीं आई है। नीरे कहता है भाई हद हो गई यार, मतलब उसका खुद का बंदा यहाँ पे लेट गया है और उसके ओपोनेंट की तारीफ कर रही है। सही बता रहा हूँ इनके पेज ढीले हैं। सुगिशिता यहाँ पे नीचे आ जाता है तो उमेमिया उसको शाबाशी देता है कि उसकी बॉडी काफी ज्यादा टफ है, ठीक है। नीरे बताता है कि वैसे देखा जाए तो ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो साकुरा कहता है हाँ वैसे मैं भी उससे लड़ चुका हूँ। नीरे कहता है वाह इसका मतलब तुम मानते हो, तुम इसकी तारीफ कर रहे हो क्या। तो नीरे और सुओ दोनों काफी खुश हो जाते हैं, लेकिन साकुरा तुम्हें पता ही है यार वो एक्सेप्ट नहीं करता किसी चीज को और यहाँ पे वो शर्माने लग जाता है। वही दूसरी ओर इधर जो टोगा में काफी ज्यादा सीरियस हो चुका होता है, भाई कुछ तो बात हो गई होती है। इवन जो आरिमा का पार्टनर होता है वो भी काफी खौफ के अंदर जा चुका होता है। टोमियामा दो बंदों को कहता है कि इसकी लाश, आई मीन इसकी बॉडी को यहाँ से उठा के बाहर फेंको। और ऑब्वियसली यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि टोमियामा अपने गैंग के मेंबर्स की बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करता, तो ये दो बंदे तो भाई इस बंदे को उठा के मेहरबानी भी नहीं करते कि बैक स्टेज में लेके जाए, वहीं से नीचे गिरा देते हैं और कहते हैं कि बेवकूफ कहीं का ज्यादा बनता है, उसके मुंह पे लात मारते हैं। और इसको देख के नीरे काफी ज्यादा डर जाता है। वो कहता है भाई कैसे बंदे हैं ये। साकुरा इन दोनों बंदों को कहता है कि बेवकूफ हो, आज के बाद अपने आप को ना डिवोटी ऑफ पावर मत बोलना बिल्कुल भी, तुम लोगों को देख के घिन आ रही है मेरे को, समझे। तो इन दोनों को काफी गुस्सा आता है और कहते हैं क्या बोल रहे हो, क्या बकवास कर रहे हो तुम। तो सो कहता है अरे साकुरा शांत हो जाओ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम क्या बोल रहे हो, ये बच्चे तब तक समझेंगे नहीं जब तक पिट नहीं जाते। तो इनमें से एक बंदा आके सुओ का कॉलर पकड़ लेता है और कहता है कि अच्छा मेरे से कुछ बोल रहे हो क्या तुम, चलो मैं दिखाता हूँ तुम्हें। तो टोमियामा यहाँ पे एकदम से सीरियस हो जाता है और कहता है वो तुम्हारा ओपोनेंट नहीं है, समझे, तो पीछे हट जाओ। जिसको देख के यहाँ पे ये बंदे डर जाते हैं और साकुरा यहाँ पे जाने के लिए तैयार होता है, लेकिन सुओ कहता है कि अरे पागल मत बनो, ये तो साफ सी बात है कि मेरी बारी आने वाली है। साकुरा कहता है पागल किसको कह रहे हो यार तुम? तो सुओ कहता है हे शर्मीले बच्चे, आ नहीं रहे तुम लड़ने के लिए मुझसे, लगता है काफी स्ट्रेस हो गया तुम्हें, तो चलो थोड़ी एक्सरसाइज कर लेते हैं। तो कानुमा होता है इस बंदे का नाम। सुओ कहता है हे साकुरा, तुम्हें याद है जब तुम यहाँ पे पहली बार आए थे तो तुमने कहा था कि तुम टॉप स्पॉट लेना चाहते हो, तब मुझे लगा था तुम एक नंबर के बेवकूफ हो। साकुरा ये सुनते ही गुस्सा हो जाता है और कहता है कि क्या लड़ना चाहते हो मेरे से, आ जाओ अभी निपटाता हूँ तुमको। तो सुओ कहता है कि नहीं नहीं मुझे माफ करो, मुझे उस समय ऐसा लगा था कि तुम्हारे शब्द एकदम खोखले और बेफालतू के हैं, लेकिन तुम्हारे वर्ड्स और एक्शंस को देख के समझ आया कि तुम सीरियस हो और तुम्हारे अंदर एक अच्छा दिल है, और मुझे ऐसा लगता है कि ये काफी कमाल का है। तो मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा तुम्हारे लेवल पे रहने की और मेहनत करता रहूंगा जिससे कि तुम मुझसे ऊपर ना निकलो। तो फाइनली यहाँ पे सुओ आ चुका होता है स्टेज पे। तो साकुरा पूछता है कि अच्छा मेरे को इस बंदे के बारे में कुछ बताओ। तो नेरे कहता है कानुमा, हाँ यार वैसे ये भी ताकतवर बंदा है, लेकिन साकुरा कहता है नहीं कानुमा के बारे में नहीं, सुओ के बारे में बताओ। तो नेरे कहता है कि सुओ वैसे काफी ज्यादा ताकतवर है और मिडिल स्कूल में वो इसी चीज के लिए काफी फेमस था। तो साकुरा कहता है कि वो चीज तो मैं उसको देख के बता सकता हूँ, ठीक है ना, उसके अलावा कुछ बताओ। तो नेरे कहता है अच्छा सच में तुम्हें उसको देख के पता चलता है कि वो इतना ताकतवर है? देखो बात यह है कि उसको इतनी ज्यादा फेम तो मिल गई है लेकिन उसके बारे में कोई स्टोरी नहीं है कि किस किस बंदे को उसने मारा है, ठीक है ना। तो हिराकी कहता है हाँ वैसे मैंने भी बस उसका नाम ही सुना है, उसके बारे में डिटेल्स नहीं पता मेरे को, हम क्योंकि अलग अलग मिडिल स्कूल में थे। उमे मियाँ कहता है वैसे मैं भी सुओ के बारे में नहीं जानता ज्यादा, बस एक ही बात जानता हूँ कि वो दिल का अच्छा इंसान है। यहाँ पे कानुमा काफी ज्यादा डरा हुआ होता है, वो बताता है कि वो आरिमा के साथ बचपन से है और ये दोनों हमेशा से साथ रहे हैं, एक दूसरे को बैकअप किया है इन लोगों ने, ठीक है, और अब वो एकदम हार चुका है तो उसके बाद टेंशन तो होगी ना उसको। तो सुओ कहता है ओ हो हो, छोटे बच्चे के लिए काफी ज्यादा बुरा वक्त चल रहा है लगता है, कैसे होते हैं बड़े लोग। जिसके बाद यहाँ पे कानुमा को काफी गुस्सा आता है और भाई जैसे वो यहाँ पे अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है सुओ पलक झपकते हुए उसके पीछे आ जाता है। भाई कितना कमाल की चीज है, हमें दिखाया भी नहीं जाता कि ये हुआ क्या, कब हुआ, बहुत फास्ट होता है वो। सुओ कहता है वैसे देखा जाए तो ये जो नखरे होते हैं सिर्फ ग्रेड स्कूल में काम आते हैं, बड़े होने के बाद इन चीजों का कोई महत्व नहीं है। तो चलो फिर हम दोनों साथ मिलके सीखते हैं कि बड़े कैसे होते हैं, एडल्ट कैसे बनते हैं, ठीक है। तो भाई ये तो बंदे कंफ्यूज बैठे होते हैं यहाँ पे कि चल क्या रहा है यहाँ पे, हुआ क्या एकदम से। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है सुओ के ऊपर कानुमा काफी सारे अटैक्स करता है, लेकिन सुओ इतना ज्यादा फुर्तीला होता है कि वो पलक झपकते ही कानुमा को बार बार नीचे गिरा देता है। वो यहाँ पे कानुमा से पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कि एक एडल्ट कैसे बना जाता है। तो कानुमा को इन सारी फालतू चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो वो पहले तो गुस्से में अटैक करता रहता है, लेकिन इतनी बार नीचे गिरने के बाद सबके सब लोग जब उसके ऊपर चिल्ला रहे होते हैं और कहते हैं तुम इस फाइट को सीरियसली क्यों नहीं ले रहे और हमारा नाम क्यों डुबा रहे हो तुम, तो कानुमा मन में कहता है कि भाई मैं उसको पकड़ने की कोशिश करता हूँ, उसको खींचता हूँ, इतने में मैं एकदम से जमीन पे होता हूँ, मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा चल क्या रहा है यहाँ पे। उमेमिया कहता है कि वैसे देखा जाए तो सिर्फ अच्छा इंसान ही नहीं है वो। तो साकुरा कहता है मुझे नहीं लगता वो कहीं से भी अच्छा इंसान है, एक नंबर का घटिया इंसान है वो, कमजोर बंदे की और बेइज्जती करवा रहा है, ना उसको जीतने दे रहा है ना उसको हारने दे रहा है। मेरे हिसाब से तो एकदम बेकार चीज है ये, अगर मैं उसकी जगह होता तो कब का मर चुका होता। हिरागी कहता है वैसे जब से इसने शिस्टोरियन के बंदों को देखा है कुछ तो सोच रहा है उनके बारे में, लेकिन मैंने ये नहीं सोचा था कि इतना इमोशनल हो जाएगा वो। उमेमिया कहता है कि हाँ ये तो बात है, ऐसा इसलिए है क्योंकि किसी क्लोज को उन्होंने नुकसान पहुंचाया। साकुरा यहाँ पे नीरे से पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं इस बंदे से लड़ कैसे सकता हूँ। तो भाई यहाँ पे कानोमा की तो वाट लग चुकी होती है, उसके अपने हाथों पैरों पे भी कंट्रोल नहीं होता। यहाँ पे वो जितने भी पंचेस करता है सो उन सारे पंचेस को आराम से डॉज कर देता है और उसके बाद उसको फाइनली नीचे गिरा देता है और कहता है चलो अब खड़े हो जाओ। इधर टोमियामा तो सो चुका होता है भाई, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा। और यहाँ पे एक और लास्ट बार कानुमा जब उठ के आता है तो भाई उसके दो इंच मुंह के पास ही यहाँ पे सुओ एक काफी तगड़ी किक मारता है, उसको टच नहीं करता, ठीक है। और वो कहता है कि मैं समझ सकता हूँ कि तुम अपने दिमाग में इस समय क्या सोच रहे हो, उस दिन जब तुम उस बंदे की मजाक उड़ा रहे थे तो अब उसकी जगह तुम अपने आप को इमेजिन कर रहे हो, है कि नहीं। और जो मैंने सवाल तुमसे पूछा था कि एक एडल्ट कैसे बनते हैं, तो मैं तुम्हें बता दूं कि एक एडल्ट बनने के लिए तुम्हारे अंदर इमेजिनेशन होनी चाहिए। तो चलो एक स्टेप तो तुम सीख ही गए हो कि एडल्ट कैसे बना जाता है, अब अगले स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अब बताओ मेरे को कि एक इमेजिन को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैसे बनाया जाता है उस इमेजिनेशन को रियलिटी में बदल के। तो यार ये सुन के तो कानोमा की वाट लग जाती है। इधर सो उसको खत्म करने के लिए आगे बढ़ता है, यानी कि उसकी वाट लगाने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन टोगामे उसको रोक देता है और कहता है बस बहुत हो गया है, अब हमें और शर्मिंदा मत करो। वैसे शर्मिंदा होने की कोई बात ही नहीं है क्योंकि अब तुम हम में से नहीं हो। तो यहाँ पे टोगामे उसको बाहर निकाल देता है और सुओ यहाँ से जाने लगता है और वो कहता है कि तुम्हें पता है कि एक एडल्ट बनने के लिए इमेजिनेशन के साथ साथ एक्सपीरियंस की भी जरूरत है, तो चाहे कुछ भी हो तुम एडल्ट बनने के एक स्टेप नजदीक पहुंच चुके हो, तो ये तो तुम्हारे साथ अच्छा ही हुआ है। तो यार हमें दिखाया जाता है इस एपिसोड के अंदर कि सुओ कितना ज्यादा कमाल का था, एक काफी मिस्टीरियस कैरेक्टर जिसके बारे में हमें कुछ ज्यादा बताया नहीं गया था, लेकिन फाइनली देखने को मिला हमें कि वो कितना ज्यादा फुर्तीला है और फाइट में वो और भी ज्यादा बेटर तरीके से लड़ सकता है। अब मैं तुम्हें बता दूं यार, ये कोई शो ऑफ वाला बंदा नहीं है, इसके पास काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है लड़ाई करने का, जिस वजह से वो इतनी इजीली टैकल कर पा रहा था इस बंदे को, ठीक है ना। ये कोई लक के बेसिस पे नहीं था। एक इंसान या तो डायरेक्टली लड़ता है जैसे साकुरा, या फिर बस खेलता है। खेलने के लिए भी यहाँ पे काफी ज्यादा एक्सपीरियंस की जरूरत है, जो कि शायद हमें आगे चल के पता चलेगा कि सुओ कितना कमाल का है। एनीवे ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है और मैंने यार सच बता रहा हूँ रिकॉर्ड पार कर दिया। जैसे ही एपिसोड आया वैसे ही मैंने देख लिया, वैसे ही मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर दी और अब तुम्हें वीडियो मिल रही होगी मेरे ख्याल से। तो यार लाइक और सब्सक्राइब तो कर देना यार, मैंने मोस्ट प्रोबेबली सबसे पहले डालने की कोशिश की है वीडियो। अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, सब्सक्राइब कर लो अगर चैनल पे नए हो तो। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।